हिंदुस्तान में एक अरसे तक ब्यूटी सोप का मतलब हुआ करता था lux. इसकी वजह ग्लैमर हो सकता है, क्योंकि lux साबुन के विज्ञापन में हमेशा से फिल्म स्टार्स ही नज़र आते रहे हैं। पहले सिर्फ हॉलीवुड हीरोइंस ही वो विज्ञापन किया करती थीं, लेकिन 1941 में पहली बार किसी भारतीय अभिनेत्री ने lux के विज्ञापन में काम किया। वो अभिनेत्री थीं अपने ज़माने की बेहद ग्लैमरस हीरोइन leela chitnis, जो सादगी में सुंदरता की मिसाल थीं। उनके बारे में कहा जाता है कि वो अपनी आँखों से अभिनय करती थीं। अभिनेता अशोक कुमार भी उनके कायल थे और मानते थे कि आँखों से बोलने की कला उन्होंने leela chitnis से ही सीखी थी। लेकिन ऐसी प्रतिभाशाली और खूबसूरत हीरोइन को आज ज़्यादातर उनके माँ के किरदार के लिए ही याद किया जाता है। आज के दौर में किसी महिला का ग्रेजुएट होना कोई बड़ी बात नहीं है, मगर हम उस दौर की बात कर रहे हैं जब महिलाओं का पढ़ना भी बुरी बात समझी जाती थी। leela chitnis का शुमार उस दौर में सिनेमा की पढ़ी लिखी महिलाओं में होता था। उस समय के एक अखबार ने उनके बारे में छापा था कि वो महाराष्ट्र की पहली स्नातक महिला हैं। 9 सितंबर 1909 को कर्नाटक के धारवाड़ में जन्मी leela chitnis ने ग्रेजुएशन के बाद नाट्य मनवंतर थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया, जहां मराठी के नाटकों का मंचन होता था। इसी थिएटर से उनके पिता भी जुड़े थे, जो इंग्लिश लिटरेचर के प्रोफेसर भी थे। 14-15 साल की छोटी सी उम्र में leela chitnis का विवाह अपने से काफ़ी बड़ी उम्र के व्यक्ति से हुआ था और जल्दी ही वो चार बच्चों की मां बन गई और फिर कुछ समय बाद ही उनका तलाक हो गया। इसके बाद वो कुछ समय स्कूल टीचर रही, लेकिन 30 के दशक में अपने चार बच्चों की परवरिश के लिए वो Mumbai आ गई। फिल्मों में छोटी-छोटी भूमिकाओं से शुरू करके उन्होंने प्रयोग के तौर पर स्टंट फिल्में भी की, पर जल्दी ही उन्हें मौका मिला मास्टर विनायक, नारायण काले और सोहराब मोदी जैसे इंडस्ट्री के बड़े-बड़े लोगों के साथ काम करने का। 30 के दशक का आखिरी दौर और 40 के दशक का शुरुआती समय leela chitnis का सुनहरा दौर था, जब उनका शुमार चोटी की अभिनेत्रियों में होता था। उन्नीस सौ उनतालीस में रणजीत मूवीटोन की संत तुलसीदास में उन्होंने तुलसीदास की पत्नी की भूमिका निभाई थी और इस फिल्म की सफलता के साथ ही वो एक बड़ी स्टार बन गईं। प्रभात पिक्चर्स और रणजीत मूवीटोन में काम करने के बाद वो Bombay Talkies से जुड़ी और फिर उन्नीस सौ उनतालीस में आई फिल्म कंगन, जो सुपर डुपर हिट रही।
मैं तो समझी तुम प्रेम अगाधा में ही डुबकी लगाते हो।
इसमें उनके नायक थे अशोक कुमार।
क्या कहती हो? ये देखो।
कंगन के बाद इस जोड़ी की बंधन और झूला दो और फिल्में लगातार आईं और वो दोनों भी सुपरहिट रहीं। बंधन फिल्म में उनका गेटअप बहुत ही सादा था, सादी साड़ी और उस पर दो चोटियां। उस दौर की फिल्मों को अगर आप देखें तो पाएंगे कि सादगी भी कितनी खूबसूरत हो सकती है।
अशोक कुमार और Bombay Talkies के साथ उनकी एक टीम बन गई थी, पर Leela Chitnis किसी एक स्टूडियो के साथ बंद कर काम नहीं करना चाहती थी, बल्कि स्वतंत्र रूप से काम करना चाहती थी। पर जब उनके इस फैसले का नतीजा बहुत अच्छा नहीं रहा तो उन्होंने फिर से Bombay Talkies के साथ काम करना शुरू कर दिया। पर उस वक्त खुद Bombay Talkies उतार चढ़ाव से गुजर रहा था, तो उन्हें भी पहले वाली कामयाबी नहीं मिल पाई और 40 का दशक समाप्त होते होते उन्होंने माँ की भूमिकाएं स्वीकार करनी शुरू कर दी। पहली बार 1948 की फिल्म शहीद में उन्होंने दिलीप कुमार की माँ का रोल किया था और उस समय उनकी उम्र थी मात्र 22 साल। इसके बाद वो कई फिल्मों में दिलीप कुमार की माँ के रोल में नजर आईं। इस तरह कह सकते हैं कि शहीद फिल्म की सफलता से Leela Chitnis की दूसरी पारी शुरू हुई चरित्र कलाकार के रूप में।
मगर तुम पुलिस से बचकर कैसे आ गए?
खासकर उनकी इमेज रही एक बूढ़ी बीमार माँ की या अपने बच्चों की ज़िंदगी संवारने के लिए संघर्ष करती माँ की।
सोचना क्या है बेटी? पढ़े लिखेगा नहीं तो शरीफ आदमी कैसे बनेगा? आवारा रहेगा।
राज कपूर की आवारा के अलावा बिमल रॉय की फिल्म माँ में भी उनकी केंद्रीय भूमिका थी, लेकिन ऐसी फिल्में बहुत कम थीं। पचास के दशक के मध्य तक आते आते वो ज़्यादातर हीरो की उदास, दुखी, मजबूर, लाचार, बीमार माँ की लगभग एक जैसी भूमिकाओं में ही नज़र आने लगी।
मैंने कभी किसी का बुरा नहीं।
लेकिन जब भी उन्हें मौका मिला, अच्छे रोल्स मिले, उन्होंने उन्हें पूरी शिद्दत से निभाया। ऐसी फिल्मों में साधना, गाइड, काला बाजार, हम दोनों जैसी फिल्मों के नाम लिए जा सकते हैं। खासकर गाइड, जिसमें एक रूढ़ियों में बंधी लाचार माँ अपने बेटे के मॉडर्न ख्यालात से सहमत नहीं हो पाती।
गया कि तुम।
राजू मेरा बेटा राजू।
Leela Chitnis छोटी छोटी भूमिकाओं से शुरू करके मुख्य अभिनेत्री बनी और फिर माँ के किरदार निभाए। इस दौरान उन्होंने बहुत सी मशहूर फिल्मों में अभिनय किया। एक समय में उन्होंने अपना थिएटर ग्रुप बनाया था। बाद में उन्होंने एक फिल्म का निर्देशन भी किया जिसका नाम था आज की बात, जो 1955 में आई थी। लेकिन इसके बाद उन्होंने फिर किसी फिल्म का निर्देशन नहीं किया। 1981 में उनकी आत्मकथा प्रकाशित हुई। 1985 तक वो फिल्मों में सक्रिय रहीं और फिर वो अपने बच्चों के पास यूएस चली गई। वहीं 14 जुलाई 2003 में उनका निधन हो गया।